हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में लो ग्रेजुएट्स के लिए एच पी पी एस सी अर्थात Himachal Pradesh public service commission द्वारा हिमाचल प्रदेश के लिए निकली सिविल जज की लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों, इन वैकेंसीज में कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, सभी फ्रेशर्स इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोज़ का नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और लॉ ग्रेजुएट्स के लिए एच पी पी एस सी अर्थात Himachal Himachal Pradesh public service commission द्वारा हिमाचल प्रदेश के लिए जो सिविल जज की वैकेंसीज निकली हुई हैं उसके बारे में डिटेल से जान लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि इसका Official Notification कैसे प्राप्त करेंगे। तो इसके लिए आपको Himachal Pradesh public service commission की Official website पर जाना होगा, जो कि आपकी स्क्रीन पर खुली हुई है। Official website है W W W dot H P P S C dot H P dot G O V dot in. इस Official website के होम पेज पर जब आप जाएंगे तो यहीं पर आपको व्हाट्स न्यू ऑप्शन नीचे दिखाई देगा और उसी में सबसे ऊपर जो है यही नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा कि जो है सिविल जज की जो वैकेंसीज आई हैं उस पर आप क्लिक करेंगे तो नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। इस पेज का जो लिंक है हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा देंगे। तो चलिए और इस डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर Himachal Pradesh public service commission के द्वारा जारी Official Notification है, जिसमें कि जुडिशियल सर्विस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की वैकेंसीज आई हुई हैं, अर्थात सिविल जज की वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो दोस्तों, इसका जो नोटिफिकेशन है 22 अप्रैल 2023 को जारी हुआ है। यहाँ पर जो ऑनलाइन अप्लाई करने हैं फॉर्म, उसके अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वह है आपका 12 मई 2023। मीन्स इस डेट तक आप अपने online application form fill up कर पाएंगे। इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर है five oblique four two thousand twenty three. तो दोस्तों, इस प्रकार से चलिए इस वैकेंसी के बारे में और डिटेल से जानते हैं। तो पोस्ट का नाम है सिविल जज। नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की बात करें तो यहाँ पर टोटल 17 वैकेंसीज़ हैं, जिसमें कि अलग-अलग कैटेगरी के लिए सीट, अ, डिस्ट्रीब्यूट की गई हैं। अब बात करें अगर पे स्केल की दोस्तों, तो यहाँ पर 77,840 से लेकर के 1,36,520 का पे स्केल है, जो कि बहुत ही अच्छा पे स्केल माना जाता है। तो दोस्तों, अगर बात करें क्वालिफिकेशन की तो आपके पास लॉ डिग्री होनी चाहिए बीसीआई अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट या फिर यूनिवर्सिटी से, चाहे वो 3 ईयर की लॉ डिग्री हो या फिर 5 ईयर की लॉ डिग्री हो। इसके अलावा कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। जितने भी फ्रेशर्स हैं वो यहाँ पर इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं एज लिमिट की। तो यहाँ पर देखिए जो मिनिमम एज है 22 ईयर्स है और जो मैक्सिमम है 35 ईयर्स है। मीन्स 22 ईयर्स से लेकर के 35 ईयर्स एज तक के जो कैंडिडेट हैं यहाँ पर इस वैकेंसी के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं एज रिलैक्सेशन की। तो दोस्तों, हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट के रूल्स के अकॉर्डिंग जो एज रिलैक्सेशन है वो केवल हिमाचल प्रदेश के रहने वाले जो रिजर्व कैटेगरी के लोग हैं उनको ही दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों इस वैकेंसी में सभी स्टेट के लोग अप्लाई अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि केवल हिमाचल प्रदेश के लोग अप्लाई करेंगे, अदर स्टेट वाले भी यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं कि एप्लीकेशन फ़ीस क्या पे करनी होगी। यदि आप जनरल या ओ, या अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं तो आपके लिए फोर हंड्रेड रुपीज़ है। और यदि आप हिमाचल प्रदेश के S C, S T, O B C, handicap person हैं तो हंड्रेड रुपीज़ है। और यदि आप एक्स सर्विसमैन हैं या फीमेल हैं किसी भी कैटेगरी की तो आपके लिए पूरी तरह से फ्री है, मतलब आपको कोई भी फीस पे नहीं करनी है। इसकी वैकेंसी की जो जॉब लोकेशन है, मीन्स जो सिविल जज आप बनेंगे वो हिमाचल प्रदेश में बनेंगे, तो आपको ड्यूटी भी हिमाचल प्रदेश में ही देनी पड़ेगी। दोस्तों यहाँ पर जो एग्ज़ाम है वो तीन पार्ट में होगा, प्री, मेंस और इंटरव्यू। और अगर सिलेबस की बात करें दोस्तों कि इसका सिलेबस कहाँ है, तो देखेंगे इसी नोटिफिकेशन के जब आप पेज नंबर सेवन पर आएंगे तो देखिए यहाँ पर एक scheme of examination, pre, mains, interview सबका सिलेबस यहाँ डिटेल से दिया गया है। तो इस सिलेबस को यहाँ से आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं। नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड करना है ये हमने आपको पहले ही बता दिया है। बहुत बहुत धन्यवाद।